Welcome to all of you. आज के इस वीडियो में हम लोग सामान्य अध्ययन के पचास क्वेश्चन देखेंगे। ये सारे क्वेश्चंस bihar daroga bihar S S C की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए बनाए गए हैं। सेट ग्यारह है, इससे पहले एक से लेकर दस तक के सेट अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जिस प्लेलिस्ट पर आप क्लिक करके बाकी की इन दस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। काफ़ी सारे लोग इस वीडियो से फ़ायदा उठा रहे हैं, क्योंकि आप देखेंगे रोज़ाना पचास क्वेश्चन दस सेट अपलोड कर दिए गए हैं, तो यानी अब तक पाँच सौ क्वेश्चन जो है आपको bihar daroga और bihar S S C के लिए बता दिया गया। और आज ग्यारहवां सेट ये अपलोड किया गया है, तो रोज़ाना एक सेट अपलोड करते हैं हम लोग। इसका पी डी एफ भी आपको हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पर मिल जाएगा। टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पर आप E D U J O S H edujosh आप सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है हमारा चैनल मिल जाएगा जिससे आप ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में इन चैनलों का लिंक भी दिया गया है, जहाँ से आप डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हैं। आपको ये पी डी एफ वहाँ पर मिल जाएगा। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सेट इलेवन का ये पहला प्रश्न देखिए, आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया था? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। देखिए आप लोग वीडियो देखते हुए आंसर देने का प्रयास कीजिए और अंत में ये बताइए कि आपके पचास क्वेश्चंस में से गलत क्वेश्चंस को काटते हुए कितने सही क्वेश्चन हुए, यानी मार्क्स आप बताइए कितने क्वेश्चन सही हुए। और अगर आपके पचास में से, मैं ये मान के चलता हूँ, अगर आपके पचास में से तीस मार्क्स आ रहे हैं मेरे क्वेश्चंस के, पचास सेट जो हमने पचास क्वेश्चन का जो सेट तैयार किया है, इसमें से अगर आपके पचास में से तीस मार्क्स आ रहे हैं तो आपकी तैयारी अच्छी है, आप इसको इम्प्रूव कर सकते हैं। और दिन दिन ब दिन हम जैसे ही रोज़ सेट लेकर आ रहे हैं तो आप अगर रोज़ देखेंगे और याद करेंगे, इन सेट की प्रैक्टिस करेंगे, पिछले दस दिनों में जो हमने दस सेट दिया उसको आप फिर से रिवाइज कर लिया कीजिए, क्योंकि पी डी एफ हम आपको उपलब्ध करा देते हैं, तो उनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। बाद में हम लोग वन लाइनर क्वेश्चन भी लेकर के आएंगे, top fifty, top forty, top hundred, इस तरह के क्वेश्चन हम लेकर के आएंगे सभी परीक्षा के लिए, तो आप उनको भी देखिएगा, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। पहला जो सवाल हमने पूछा आपसे, आर्यों के आर्कटिक होम सिद्धांत का पक्ष जो है वो किसने लिया था? तो आंसर होगा बाल गंगाधर तिलक, बीजी तिलक इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? मगध का कौन सा राजा था जो सिकंदर महान का समकालीन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा घनानंद, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला सवाल है, गौतम बुद्ध के गुरु का नाम क्या था? गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? पाणिनि, अलार कलाम, कपिल या फिर पतंजलि? तो राइट आंसर होगा अलार कलाम, ऑप्शन बी यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर है। गुप्त युग में भू राजस्व की दर क्या थी? उपज का चौथा भाग, उपज का छठा भाग, उपज का आठवां भाग या फिर उपज का आधा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपज का छठा भाग, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, लिंगराज मंदिर की नींव किसने डाली थी?
तो लिंगराज मंदिर की जो नींव डाली गई थी वो ययाति केसरी के द्वारा डाली गई थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ययाति केसरी। महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृति का केंद्र बन गया? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। महमूद गजनवी के आक्रमण के परिणाम स्वरूप कौन सा शहर फारसी संस्कृति का केंद्र बन गया? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? लाहौर। ऑप्शन ए लाहौर जो है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, किस विजयनगर सम्राट ने उम्मातुर के विद्रोही सामंत गंगराय का दमन किया? किस विजयनगर के सम्राट ने यह किया था? तो इसका राइट आंसर होगा कृष्णदेव राय, ऑप्शन ए कृष्णदेव राय इसका राइट आंसर है। अगला सवाल है, मुगल शासक मोहम्मद शाह रंगीला किस संप्रदाय का अनुयायी था? तो मुगल शासक था ये मोहम्मद शाह रंगीला, किस संप्रदाय का अनुयायी था ये आपसे पूछा गया। चार ऑप्शन है, शिवनारायण, राधा बल्लभ, एक शरण या सतनामी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? शिवनारायण। तो ऑप्शन ए जो था वो शिवनारायण इसका राइट आंसर हो गया। अब देखिए, किस इतिहासकार ने अकबर के द्वारा प्रतिपादित दीन इलाही को एक धर्म कहा? किस इतिहासकार ने कहा था ये? तो इतिहास का नाम, इतिहासकार का आपसे नाम पूछा गया है। यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? अबुल फजल। ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर होगा। दीन इलाही को एक धर्म किसने कहा था? अबुल फजल ने कहा था। अगला सवाल है, सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में अंग्रेज फ्रांसिस डे ने कहाँ के शासक से मद्रास के को पट्टे पर लिया और वहां एक किला बंद कोठी बनाई? कहाँ के शासक से मद्रास को पट्टे पर लिया था अंग्रेज फ्रांसिस डे ने सोलह सौ उनतालीस में, ये आपसे पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? चंद्रगिरी के राजा, यानी ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, नृप निर्माता के रूप में किन्हें जाना जाता है? नृप निर्माता किन को कहेंगे हम लोग? सैयद बंधु को। तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, सैयद बंधु। अगला सवाल है, भारत में प्रथम रेल लाइन का निर्माण अठारह सौ तिरपन ईस्वी में किन नगरों के बीच हुआ था? तो सबको पता है, रेलवे बार बार ये सवाल पूछता है और बहुत ही रेलवे से अगर कोई पहला सवाल कभी देखने को मिलेगा भी आपको तो सबसे पहला सवाल यही है जो सबसे ज़्यादा बार पूछा गया है, मुंबई और थाने के बीच। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, मुंबई और थाने। नेक्स्ट देखिए, उन्नीस सौ पाँच में मुंबई में भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी? भारत सेवक समाज की स्थापना उन्नीस सौ पाँच में मुंबई में किसके द्वारा की गई? गोपाल कृष्ण गोखले। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। वैकोम या वाइकोम सत्याग्रह कहाँ पर चलाया गया था? तो वैकोम सत्याग्रह जो है वो केरल के अंदर चलाया गया था। ऑप्शन ए केरल यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, गदर क्रांति छेड़ने का सबसे महत्वपूर्ण कारण क्या था? तो गदर क्रांति छेड़ने का जो सबसे महत्वपूर्ण कारण आपसे पूछा गया है वो चार ऑप्शंस हैं, लाला हरदयाल की गिरफ्तारी, कामगाटा मारू घटना, प्रथम विश्व युद्ध का शुरू होना, करतार सिंह सराभा को फांसी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? प्रथम विश्व युद्ध का शुरू होना।
ऑप्शन सी जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता भारतीय संघ और अमेरिकी संघ दोनों में साझा है? तो विशेषता बतानी है भारतीय संघ और अमेरिकी संघ में जो दोनों में कॉमन है वो कौन सी विशेषता है निम्न में से? एकल नागरिकता, दोहरी नागरिकता, संविधान में तीन सूचियां, संविधान की व्याख्या के लिए संघीय उच्चतम। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? संविधान की व्याख्या व्याख्या के लिए संघीय उच्चतम, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? छठी अनुसूची के प्रावधान किस राज्य में लागू होते हैं ये पूछा गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए त्रिपुरा। त्रिपुरा में लागू होता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट हो गया। इसके बाद है, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों के मौलिक अधिकार की रक्षा करता है? किस अनुच्छेद के अंतर्गत? तो अनुच्छेद का जो है वो नंबर आपको बताना, अनुच्छेद कौन सा है, वो अनुच्छेद बत्तीस है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। संविधान संशोधन प्रस्ताव के संबंध में दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति में, अब ऑप्शंस दिए गए हैं, लोकसभा की इच्छा अनुसार पारित होता है, राज्यसभा की इच्छा अनुसार पारित होता है, संयुक्त अधिवेशन में फैसला होगा या प्रस्ताव गिर जाएगा। तो ऐसी स्थिति में प्रस्ताव गिर जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, प्रस्ताव गिर जाएगा। भारत सरकार को कानूनी विषयों पर परामर्श कौन देता है? भारतीय सरकार जो है इसको कानूनी सब्जेक्ट यानी कानूनी विषय पर परामर्श कौन देता है, सलाह कौन देता है? तो कानूनी सलाह देता है महान्यायवादी, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप सभी कमेंट करके बताइए कि इस वक्त भारत के महान्यायवादी कौन है। ठीक है, आप सभी को पता होना चाहिए कि ये जो वीडियो है डेली जो टेस्ट सीरीज है ये आपके लिए दिन में दो बजे आती है डेली। ठीक है, डेली दिन में दो बजे आती है, इसको ज़रूर देखिए, देखा कीजिएगा। और ये जो सवाल हमने पूछा कि भारत के वर्तमान में महान्यायवादी कौन है, इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय महानियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके लिए एक मित्र दार्शनिक और मार्गदर्शन के रूप में काम करते हैं? लोक लेखा समिति, प्राकलन समिति, वित्त मंत्रालय या फिर लोक उपक्रम समिति। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए, प्राकलन समिति हो जाएगा। सी ए जी जो है, ठीक है, सी ए जी ये महानियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सी ए जी बोलते हैं इसको, तो ये एक मित्र दार्शनिक और मार्गदर्शन के रूप में काम करते हैं प्राकलन समिति के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सूचियों में किसके अंतर्गत शिक्षा आती है? शिक्षा जो है वो किस सूची में है? तो समवर्ती सूची इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। इसके बाद देखिए, किस प्रकार के बेरोजगारी में स्नातक एवं स्नातकोत्तर डिग्री वाले युवा नौकरियां प्राप्त नहीं कर पाते हैं, कैसी बेरोजगारी के अंतर्गत ये आता है? तो इसको बोलते हैं शैक्षिक बेरोजगारी। ठीक है, ऑप्शन सी शैक्षिक बेरोजगारी। इसके बाद है, वह कौन सा बैंक है जिसने कृषकों के पास आसानी से पहुंचने के लिए किसान क्लब बनाए हैं?
किस बैंक ने बनाए हैं? तो आंसर होगा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। ऑप्शन ए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पूर्ववर्ती योजना आयोग को आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बनाया था? पूर्ववर्ती योजना आयोग जिसको अभी हम लोग नीति आयोग कहते हैं, तो इसको पूर्ववर्ती योजना आयोग जो था इसको आर्थिक मंत्रिमंडल किसने बनाया था? तो आंसर क्या होगा इसका? अशोक चंद्र। तो ऑप्शन बी जो है वो अशोक चंद्र यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए, विश्व के विशाल वलित पर्वतों की रचना आज से लगभग कितने मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी? विश्व के विशाल वलित पर्वतों की जो रचना है वो आज से तीस मिलियन वर्ष पहले हुई थी। तीस मिलियन वर्ष जो है वो पहले हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, टाइफून नामक चक्रवात से कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? टाइफून चक्रवात से कौन सा क्षेत्र जो है वो प्रभावित होता है, ये सवाल पूछा गया है। इसका क्या आंसर होगा? तो आंसर होगा बी, चीन सागर प्रभावित होता है टाइफून से। इसके बाद क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित प्रशांत महासागरीय द्वीपों में से कौन मेलानेशिया द्वीप समूह में सम्मिलित है? तो मेलानेशिया द्वीप समूह में जो सम्मिलित है वो आपसे पूछा गया, सोलोमन द्वीप, गिलबर्ट द्वीप, सोसाइटी द्वीप या फिर मार्शल द्वीप। तो राइट आंसर जो होगा इसका ऑप्शन ए सोलोमन द्वीप इसका करेक्ट आंसर हो गया। इसके बाद है लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस प्रकार हुई है? लक्षद्वीप समूह के द्वीपों की जो उत्पत्ति हुई है वो किस प्रकार से हुई है? ज्वालामुखी की उत्पत्ति से, मृदा निक्षेपण से, प्रवाल उत्पत्ति से या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा प्रवाल उत्पत्ति से। तो ऑप्शन सी यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस राज्य के में सबरीमाला जो है वो स्थित है? तो सबरीमाला मंदिर या सबरीमाला आपसे पूछेगा तो आंसर क्या होगा इसका? केरल में स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्न नदियों में से कौन सा अधिक पथ परिवर्तन किया है? किस नदी ने सर्वाधिक पथ परिवर्तन किया है? तो आंसर क्या होगा? कोसी नदी। ऑप्शन सी जो है हम लोग इसको कोसी नदी कहेंगे। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। कोसी नदी को हम लोग बिहार का शोक भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बिहार का शोक कहा जाता है। किस नदी को? कोसी नदी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल है महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट कहाँ पर स्थित है? तो महात्मा गांधी जल विद्युत उत्पादक प्लांट जो है ये कहाँ पर स्थित है ये पूछा गया है। जोग प्रपात पर, शिव समुद्रम प्रताप प्रपात पर, या फिर आ, ये सब प्रपात है, ठीक है, गोकक प्रपात पर, या इनमें से कोई नहीं। तो आंसर हो जाएगा जोग प्रपात पर स्थित है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम धर्म चक्र प्रवर्तन किस स्थान पर दिया था, या पहला उपदेश महात्मा बुद्ध ने या गौतम बुद्ध ने कहाँ पर दिया था? तो आंसर हो जाएगा सारनाथ। ऑप्शन बी सारनाथ इसका करेक्ट आंसर होगा। किस वस्तु को किसी सतह किस वस, किसी वस्तु को किसी सतह पर समान गति से फिसलती रहने के लिए किस बल की आवश्यकता होगी? सवाल बहुत अच्छा है, फिजिक्स का क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा आप कि किसी वस्तु को किसी सतह पर समान गति से फिसलते रहने के लिए जिस बल की आवश्यकता होती है उसको हम लोग कहते हैं सर्पी घर्षण।
ठीक है, घर्षण बल चाहिए, सर्पी घर्षण बल, और ये ऑप्शन डी यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चांदी की उष्मीय चालकता तांबे की उष्मीय चालकता की अपेक्षा क्या होती है? कम होती है, अधिक होती है, बराबर होती है या इनमें से कोई नहीं? तो अधिक होती है, ऑप्शन बी यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रेडियो का समस्वरण स्टेशन उदाहरण है, किसका उदाहरण है? रेडियो का समस्वरण स्टेशन जो है ये एक उदाहरण है अनुनाद का। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा, अनुनाद। दूरदृष्टि के निवारण के लिए काम में लेते हैं, किसका इस्तेमाल किया जाता है दूरदृष्टि दोष को कर जो है खत्म करने के लिए? तो हम लोग इसमें उत्तल लेंस याद रखेंगे, ऑप्शन सी उत्तल लेंस का इस्तेमाल होता है। ठीक है, कंप्यूटर प्रिंटर किस प्रकार का डिवाइस है? कंप्यूटर से भी बीते कुछ दिनों देखा गया है कि कंप्यूटर से भी एक या दो क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं, तो एक या दो क्वेश्चन अगर कंप्यूटर से आपको देखने को मिलते हैं तो ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बेसिक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। कंप्यूटर प्रिंटर का जो डिवाइस है वो किस प्रकार का डिवाइस है? तो ये आउटपुट डिवाइस है। कैसा डिवाइस है? आउटपुट डिवाइस है। ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर होगा। अगला सवाल देखिए, फोटोक्रोमेटिक कांच में किसकी उपस्थिति के कारण काला रंग होने का गुणधर्म होता है? फोटोक्रोमेटिक कांच जो है वो किसकी उपस्थिति के कारण काला रंग होने का गुणधर्म होता है उसमें? तो इसको कहते हैं हम लोग रजत क्लोराइड। ऑप्शन डी जो है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, रजत क्लोराइड। रजत को बोलते हैं सिल्वर, क्या बोलते हैं? सिल्वर, सिल्वर, और ये क्लोराइड है तो इसको भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, रजत क्लोराइड या सिल्वर क्लोराइड आप इसको याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश रासायनिक धूम कोहरे बनने के समय निम्न में से कौन सा एक गैस उत्पन्न होता है? प्रकाश रासायनिक धूम कोहरा बनने के समय निम्न में से कौन सा एक गैस जो है वो उत्पन्न होता है? तो गैस का नाम याद रखिएगा nitrogen oxide, option B nitrogen oxide. अगला सवाल है, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए प्रयोग में लाए जाने वाला रसायन कौन सा है? तो जो केमिकल है जिसका हम लोग खाद्य पदार्थ के परिरक्षण में इस्तेमाल करते हैं उस केमिकल का नाम है सोडियम बेंजोएट। तो ऑप्शन सी यहाँ पर याद रखिएगा। स्पर्मोलॉजी किसके अध्ययन को कहते हैं? स्पर्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? तो बीज का अध्ययन होता है। ऑप्शन ए यहाँ पे भी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद निम्नलिखित में से कौन सा एक लक्षण पादप के तने के रूपांतरण का एक संकेत है? पादप के तने का रूपांतरण होने का एक संकेत निम्न में से कौन सा एक लक्षण है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, प्याज में शल्क का पाया जाना, आलू में आंख का पाया जाना, मटर में प्रतान का पाया जाना या गाजर में रोम का पाया जाना। तो आलू में आंख, आपने आलू अगर देखा होगा तो उसमें देखते होंगे आप छोटी सी आंख नजर आती है आपको, आलू की छोटी सी इस तरह की चीज़ें निकल कर आएगी। ठीक है, आलू अगर आप देखेंगे तो कहीं पर भी आप उसको आंख देखेंगे, यहीं पर से जो है फिर अगर आप इसको आलू को काट करके कहीं पर ज़मीन में गाड़ देंगे तो एक नए आलू का पौधा निकलना शुरू हो जाता है। तो यही है आलू में आंख का पाया जाना।
ऑप्शन बी जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। आलू में ब्लैक हार्ट का कारक कौन सा है? आलू में ब्लैक हार्ट का जो कारक है वो कौन सा है? ऑक्सीजन की कमी। ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑक्सीजन की कमी। अगला सवाल है, पादपालय एक सुविधा है जिसमें क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। रोग रहित दशाओं में पादपों का उगना संभव हो जाता है, पादपों की लुप्तप्राय प्रजातियों को संरक्षित रखा जाता है, नियंत्रित दशाओं में पादपों का उगना संभव हो पाता है, उत्परिवर्तन को प्रभावित किया जाता है। तो पादपालय एक ऐसी सुविधा है जिसमें नियंत्रित दशाओं में पादपों का उगना जो है वो संभव हो पाता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर है। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन एक ऊतक शरीर को गर्म रखने के लिए उत्तरदायी होता है? कौन सा ऊतक है जो शरीर को गर्म रखने में उत्तरदायी होता है? स्वेद ग्रंथियां, संयोजी ऊतक, वसामय ऊतक या रोम। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? वसामय ऊतक। ठीक है, वसा से युक्त भी इसको कई बार लिखा जाता है, वसा युक्त आपसे पूछा जा सकता है, ये ऑप्शन होगा वसा युक्त ऊतक। तो दोनों एक ही चीज है, वसामय या वसा युक्त। अगला सवाल है, हाल ही में तेजस ने कहाँ हवा से हवा में मार करने वाली मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गोवा में किया गया है। तो ऑप्शन सी गोवा इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में इन्फोसिस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इन्फोसिस ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है राफेल नडाल को। तो नाम याद रखिएगा, राफेल नडाल, ऑप्शन सी। अगला सवाल है, हाल ही में यूनाइटेड वर्ल्ड रेसिंग ने रेसलिंग ने किस देश की रेसलिंग एसोसिएशन को निलंबित कर दिया है? तो देखिए भारत की जो रेसलिंग एसोसिएशन है इसको वर्ल्ड यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने निलंबित कर दिया है। तो आंसर हो जाएगा option B Bharat. Next question देखिए, हाल ही में मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य में किया गया है? मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना की जो शुरुआत है यानी उसका जो आरंभ है वो मध्य प्रदेश में किया गया है। एम पी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी। ठीक है, एम पी में किया गया है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने पचास क्वेश्चन देखा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कीजिएगा। इसका पी डी एफ फाइल आप लेने के लिए हमारे टेलीग्राम और हमारे व्हाट्सअप चैनल पर आप ज़रूर जुड़ जाएं। ठीक है, यहाँ पर आपको हमारी पी डी एफ बिल्कुल फ्री मिलती है। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much. आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।